मनोज शाह बने AIPMA के प्रेसिडेंट अनिल रेड़ी का बढ़ा कत भारती प्लास्टिक मैनुफेक्चरर्स की सबसे बड़ी संस्था दि आल इंडिया प्लास्टिक मैनुफेक्चरर्स एसोसियेशन ने मनोज आर शाह को अपना नया अध्यक्ष चैनित किया है श्री शाह इससे पहले AIPMA में उपाध्यक्ष फाइनेंस के रूप में अपने दाईतों का निर्वाहन कर रहे थे श्री शाह PVC प्रोसेसिंग की सबसे बड़ी इंपोर्टर कंपनी RPS यानी RPS शाह अंड संस के मैनेजिंग डारेक्टर है इससे पहले वाह AIPMA के पूर्फ सेक्रेटरी संस्था के पश्चिमी भारत विंग की वाइस प्रेसिडेंट वर्स 2022 में वाइस प्रेसिडेंट फाइनेंस तथा वर्स 2023 में सीनियर वाइस प्रेसिडेंट चुने गए थे इसके अलामवा इपमा की तरफ से प्लास्ट पैक अफरीका 2008 के डेलीगेशन चेर्मेन तथा की 2019 जर्मनी के डेलीगेशन चेर्मेन सहित टेक्स्टेशन पैनल के चेर्मेन का दायत संभाल चुके हैं AIPMA की सबसे महत्पूर प्रदर्शनी प्लास्ट विजन इंडिया की बात करें तो स्रीशाह ने वर्स 2004, 2013, 2017, 2020 और 2023 में कुल पांच बार यात्रा और आवास प्रबंधन के चेर्मेन की जिम्मेदारी के साथ ही वर्स 2001 में इस प्रदर्शनी के वित्त विभाग का नेत्रित तु किया था इसी तरह भारती प्लास्टिक इंडिस्टी के सर्मान संगठन प्लास्ट इंडिया फाउंडेशन की प्रदर्शनी में वर्स 2018, 2021 तथा वर्स 2023 में हास्पिटेलिटी कमेटी का नेत्रित उन्होंने किया था वर्स 2023 में PIF की कोर कमेटी मेंबर रहे स्री शाह मुंबई इस्थित जूहु के जैन जागरती सेंटर के भी संयुक्त सच्यू रह चुके हैं मिलाकर व्योसाइक वा सामाजिक रूप से बेहत परिपक को स्री मनोज आरसाह के अध्यक्ष बनने से AIPMA को काफी मजबूती मिलेगी हाल ही में संपन हुए AIPMA के इस चुनाव में सीनियर वाइस प्रेसिडेंट के रूप में चैनित स्री अनिल रेड़ी ने एक बड़ी इंट्री की है बताते चलें कि स्री रेड़ी इससे पहले कई वर्षों तक AI PMA के वाइस प्रेसिडेंट के रूप में साउथ विंग की कमान सम्हाल रहे थे उन्हें सीनियर वाइस प्रेसिडेंट बना कर AI PMA ने उन पर एक बड़ा भरोसा जताया है इसी तरह अगले क्रम में शुनील साह को वाइस प्रेसिडेंट फाइनेंस तथा अनिल रेड़ी की जगह पर PO CL Enterprises Limited के Executive Director Y.V. रमन को उपाध्धेक्ष साउथ की जिम्मेदारी दी गई है अन्य पदों में पहले की तरह विपिन देशाई को पश्चिम उपाध्धेक्ष, सुनील मोगा को उत्तर उपाध्धेक्ष और अशूक अगरवाल को पूर्वी छेत्र का उपाध्धेक्ष पनाया गया है उपरोक्त आउसर पर EIPMA की गवर्निंग काउंसिल के चेर्मैन रविंद महता ने सभी नवनिर्वाचित पदाधिकारीयों को अपनी शुब कामनाये संप्रेशित की है